हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। नेशनल scholarship portal यानी कि Nsp portal पे अलग अलग scholarship के लिए जो last date है उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। Nsp portal के माध्यम से आप किसी भी गवर्नमेंट scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की scholarship हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट की कोई भी scholarship हो। यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट ने ऑलरेडी अपना आवेदन कर दिया है। काफ़ी scholarship के लिए जो last date थी वो 31 दिसंबर 2023 थी, लेकिन कुछ scholarship की जो last date है उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनका किसी वजह से रजिस्ट्रेशन रह गया होगा या फिर उनके जो डॉक्यूमेंट है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट है, वो किसी कारण से अपलोड नहीं कर पाए हैं। तो ऐसे में उनके पास में ये अंतिम मौका है किसी भी scholarship के लिए अप्लाई करने का। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किन किन scholarship की last date को Nsp portal पे एक्सटेंड किया गया है और अब जो last date है वो कौन सी रहने वाली है। सभी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए लास्ट तक वॉच करते रहिएगा। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे दबाकर ज़रूर सेट कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले तो आपको नेशनल scholarship portal पे आना होगा, जिसमें आप किसी भी तरीके की सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट की scholarship के लिए आवेदन कर सकते हैं। एकेडमिक ईयर 2023-24 के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। इस पोर्टल का डायरेक्ट लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने यहाँ पे अलग अलग scholarship के लिए आवेदन कर दिया होगा, जिसकी जो last date थी वो 31 दिसंबर 2023 थी, लेकिन यहाँ पे कुछ scholarship की जो last date है उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। अब एक नई डेट यहाँ पे दी गई है। इस नई डेट तक आप अपने आवेदन कंप्लीट कर सकते हैं अगर किसी वजह से आपका रजिस्ट्रेशन रह गया था या फिर डॉक्यूमेंट वगैरह आपने अपलोड नहीं किए थे। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे आपको सेंट्रल स्कीम यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी scholarship है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं अलग अलग डिपार्टमेंट के माध्यम से। साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो भी scholarship चलाई जा रही है वो भी यहाँ पे आप देख पाएंगे और यूजीसी एआईसीटी की जो भी scholarship है वो भी यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले सेंट्रल स्कीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फर्स्ट नंबर पे आपको department of empowerment of person with disability ये वाला ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर आपको कुछ scholarship देखने को मिलेंगी। इसकी जो last date थी 31 दिसंबर 2023 थी, इसे यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया गया है। अब जो नई डेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है वो है 5 जनवरी 2024। 5 जनवरी 2024 तक आप इस कैटेगरी में इस वाली scholarship के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे आपको मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो कोई भी डेट यहाँ पे आपको शो नहीं करेगी, क्योंकि ये scholarship अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, इसके रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टार्ट नहीं हुए हैं। जैसे इसके लिए आवेदन स्टार्ट होंगे इसकी भी डेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे ministry of social justice and empowerment का भी ऑप्शन दिया गया है। इसके अंदर पीएम यशस्वी scholarship के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। इसकी भी जो last date थी वो 31 दिसंबर 2023 थी, इसे भी यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया गया है। अब आप पीएम यशस्वी scholarship के लिए 5 जनवरी 2024 तक अपने आवेदन भेज सकते हैं। जो स्टूडेंट किसी वजह से अपना रजिस्ट्रेशन करने से रह गए हैं या फिर उनके डॉक्यूमेंट वगैरह किसी कारण से नहीं बन पाए थे, नहीं अपलोड हो पाए थे, तो वो सभी स्टूडेंट यहाँ पे 5 जनवरी 2024 तक अपने आवेदन कंप्लीट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट देखने को मिल जाते हैं। आप क्लिक करके चेक कीजिएगा, जिस भी कैटेगरी से आपने किसी scholarship के लिए अप्लाई करना है तो उस कैटेगरी की जो last date है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। स्कीम क्लोजिंग डेट आपको चेक करनी है। ज़्यादातर जो scholarship के अप्लाई करने की last date है वो 5 जनवरी 2024 तक कर दी गई है। यहाँ पे जो एक फेमस scholarship है वो डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंदर आती है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जो सी एस एस scholarship है यानी कि जो सेंट्रल सेक्टर scholarship है उसके लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं। इस संबंध में मैंने चैनल पे एक वीडियो भी प्रोवाइड करवाई थी। इसकी भी जो last date थी वो 31 दिसंबर 2023 थी। इसे भी यहाँ पे एक्सटेंड करके 5 जनवरी 2024 कर दिया गया है। यानी अगर आपको सी एस एस scholarship के लिए आवेदन करना है तो अब आप 5 जनवरी 2024 तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जिस भी गवर्नमेंट scholarship के लिए आप अप्लाई करना चाहें या फिर किसी वजह से आपका रजिस्ट्रेशन रह गया है तो अपनी कैटेगरी को यहाँ पे सबसे पहले आपको चूज़ कर लेना है और उसके आगे यहाँ पे आपको स्कीम क्लोजिंग डेट देखने को मिल जाएगी। ज़्यादातर जो last date है वो 5 जनवरी 2024 ही रखी गई है। 5 जनवरी 2024 तक अपने रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे कंप्लीट कर लेने हैं, अपने आवेदन यहाँ पे आपको कंप्लीट करने हैं। अगर डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने रह गए हैं तो वो भी यहाँ पे आपको कंप्लीट कर लेने हैं। तो ये एक नया अपडेट था Nsp scholarship से संबंधित। उम्मीद है आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में भी शेयर कीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।